नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, आप सबका स्वागत है Digital 2 Sports पे। यह है चैनल 2 ग्रुप और वन डिजिटल एंटरटेनमेंट का जॉइंट वेंचर। यह है द दूसरा शो। द दूसरा शो में हम हमेशा cricket की बातें करते हैं और जब cricket की बातें करते हैं तो हमारे साथ होते हैं हमारे साथी, हमारे दोस्त यश पाठक। यश, आप कैसे हो?
मैं तो थक गया और डर गया भाई साहब, पिछली गेम देख के ना मेरे को टेंशन हो गया। हाँ,
अच्छा, क्या हुआ था ऐसे बता देते हैं हमारे दर्शकों को क्या हुआ था मुकाबले में। दूसरे t20 मुकाबला जो लखनऊ के एकाना स्टेडियम में हुआ था, ये मुकाबला देखिए न्यूजीलैंड ने मात्र 99 बनाया 8 विकेटों के नुकसान पर, और भारत के तो पसीने छूट गए और भारत के जो समर्थक है उन सब का हाल आपके जैसा बेहाल था।
मेरे सही हाल हो गया। सूर्य कुमार यादव ने 31 गेंदों में 26 रन किए। I think इससे स्लो पारी उन्होंने लाइफ में कभी नहीं खेली t20 में। और आप देख सकते हैं जिस तरह की Bowling हुई थी इंडियन बॉलर्स के द्वारा, उतनी ही बढ़िया Bowling की न्यूजीलैंड के बॉलर्स ने भी। लेकिन एक अच्छी बात थी कि इंडिया ने विकेट नहीं खोए थे, और क्योंकि इतना छोटा टोटल था इसीलिए अंत में जाकर वो चीज हो गई। लेकिन एक ऐसा टाइम था जब मुझे लग रहा था कि भैया ये हो पाएगा या नहीं। जिस तरह का न्यूजीलैंड ने शुरुआत किया था अपने Bowling का, सेकेंड इनिंग्स का, मुझे बड़ा मुश्किल लग रहा था। और पिच भी काफी टर्निंग विकेट थी, लेकिन एंड में you know अंत भला तो सब भला।
क्या बात है, बिल्कुल सही कहा आपने। भारत ने 6 विकेटों से यह मुकाबला जीत लिया और ये 3 मैच की श्रृंखला जो है अब एक-एक से बराबर कर दिया है और ये श्रृंखला अब अपने आखिरी पड़ाव पर आ चुका है। 1 फरवरी को, जी हाँ, 1 फरवरी को दुनिया के सबसे बड़े cricket स्टेडियम में होगा ये मुकाबला, अहमदाबाद में। और देखिए कि इस दौरे में भारत का दबदबा रहा है और न्यूजीलैंड ने मात्र एक मुकाबला जीता, वो भी रांची में।
हाँ,
उसके ये जो आखिरी मुकाबला है बहुत महत्वपूर्ण है, जो भारत का जो एक धाकड़ पकड़ है होम घर पे, वो बरकरार रखना है उस मुकाबले के लिए।
होम फोर्ट्रेस,
बहुत सारे सवाल है बट भारत के जहन में।
बिल्कुल, क्योंकि टेंशन की बात यह है कि हमारी जो ओपनिंग पेयर है वो नहीं चल रही, स्पेशली ईशान किशन, जिन्होंने कुछ ही मैचेस पहले एक दोहरा शतक लगाया था। इनके आंकड़ों पर नजर डालें तो 2023 में ये 5 मैचेस खेले, 63 रन, 12.5 की एवरेज है, स्ट्राइक रेट भी कुछ खास नहीं है, 37 रन इनका बोलते हैं ना सबसे सर्वाधिक स्कोर है। 24 साल के भले ही है ये, लेकिन इनके पास जितना cricket बचा है, जो एक्सपीरियंस है, उसका ये पूरा इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं और काफी खराब तरह से बार बार आउट हो रहे हैं। और इंडियन ओपनर जो है अगर वो रन नहीं करते तो मिडिल ऑर्डर और लोअर ऑर्डर पे बहुत प्रेशर आता है।
बिल्कुल, और इनके साथ जो सलामी बल्लेबाज बल्लेबाजी कर रहे हैं उन्होंने भी दोहरा शतक लगाया पर एक दिवसीय cricket में।
एक जैसे cricket में सेम।
और इनका देखिए, इन्होंने भी इस साल 5 मुकाबलों में इन्होंने जो स्ट्राइक रेट ठीक है, 130 का स्ट्राइक रेट है, पर रन ज्यादा नहीं बनाया है, सबसे सर्वाधिक उन्होंने 46 बनाया है। पर सवालिया निशान निशाना इन दोनों पर होगा, ईशान किशन और शुभमन गिल पर। युवा बल्लेबाज हैं, साथ में उन्होंने इस साल बल्लेबाजी करना शुरू किया है t20 cricket में। 5 मुकाबलों में मात्र 69 रन जोड़े हैं और जो अर्धशतक भी कुछ नहीं जोड़ा है, तेजी से रन नहीं बना रहे हैं और खराब शॉट खेलकर दोनों आउट हो रहे हैं।
हाँ। बिल्कुल ऐसे टाइम पे दोनों आउट होते हैं जब पावर प्ले में आपको रन बनाने होते हैं तभी दोनों आउट हो रहे हैं। साथ में काफी बैटिंग कर चुके हैं, लेकिन क्योंकि दोनों युवा है, आपने अगर देखा रहेगा जो ईशान किशन ने भी शतक लगाया तब सामने जो खिलाड़ी थे वो एक्सपीरियंस थे। यहाँ पर जब गिल ने भी शतक लगाया तो सामने rohit sharma बैटिंग कर रहे थे। तो जब एक्सपीरियंस के बाद एक यूथ होता है तो कॉम्बिनेशन बढ़िया बैठता है, लेकिन जब दोनों यंगस्टर्स खेलते हैं तो दोनों को अपने आप को अपना बेस्ट वर्जन देने के लिए थोड़ा मुश्किल सा हो जाता है और यही हमको दिख रहा है। लेकिन दोनों में पोटेंशियल बहुत ज्यादा है एंड आई थिंक एक गेम अगर ये दोनों चल गए तो फिर बोलते हैं ना एक आसान सा रास्ता हमें आगे दिख सकता है।
तो आप कह रहे हैं राहुल द्रविड़ और हार्दिक पांड्या से कि उन पर भरोसा रखिए, जिस तरह से हार्दिक पांड्या खुद पर भरोसा रखते हैं जब हाथ में गेंद आती है तो क्या हो जाता है उनको जब वो हाथ में गेंद लेके आते हैं तो?
बिल्कुल। पता नहीं जैसे ही वो कप्तानी उनके पास आती है वो सोचते कि मैं अच्छी नए बॉल से गेंदबाजी कर सकता हूँ, rohit sharma तो मुझे Bowling देंगे नहीं तो मैं ही खुद कप्तान हूँ, शायद मैं डाल लूँ, और वो अच्छी करते गेंदबाजी लेकिन रन बहुत पड़ते हैं।
हाँ, तो वो राहुल द्रविड़ से कहते हो कि द्रविड़ साहब मैं हूं मैं।
द्रविड़ साहब मैं हूं ना, मैं हूं ना द्रविड़ साहब। तो इसी के बीच में अगर एक बार उनका हम लोग आंकड़े देखें तो फिर पावर प्ले में उनकी इकोनॉमी साढ़े नौ के आसपास रही है, नाइन पॉइंट ट्वेंटी फाइव की रही है। मिडिल ओवर्स में और एंड में अच्छा डालते, सिर्फ तीन विकेट लिए उन्होंने पावर प्ले में।
और देखिए और इकतीस पारियां उन्होंने पावर प्ले में डाली है, चालीस ओवर डाले हैं और दिखाता है कि हाल फिलहाल में जब से वो कप्तान बने उन्होंने कप्ता, कप्तानी का भार जब से संभाला है t20 cricket में, तब से उन्होंने नई गेंद के साथ गेंदबाजी करने का भार अपने ऊपर ले लिया है।
हम्म। बिल्कुल।
वो कहना चाहते हैं कि मैं मैं ही हूं जो मैं कर सकता हूं, पर ये ज्यादा असर नहीं हुआ क्योंकि आंकड़े बता रहे हैं कि उनका ज्यादा असर मिडिल ओवर और एंड ओवर्स में होता है।
लोअर। बिल्कुल, और हार्दिक पांड्या इंडियन टीम में सिलेक्ट ही उस बेसिस पे हुए थे कि वो मिडिल और एंड ओवर्स में अपनी कटर्स और वेरिएशंस के साथ, यॉर्कर्स के साथ एक अच्छी एंड they सकते टीम को और विकेट ले सकते हैं। लेकिन पावर प्ले में जबकि आपके पास सिर्फ दो फील्डर अलाउड है पावर प्ले के बाहर, और हार्दिक पांड्या ऐसे बोले जो एक लाइन एंड लेंथ ज्यादा नहीं डालते, थोड़े से वेरी बॉलर्स है। बिल्कुल, उनको ऐसा लगता है कि वो दोनों तरफ स्विंग कर सकते हैं, शायद इसीलिए वो डालते हैं नया बॉल।
पर भारत के पास जब विकल्प मौजूद है, शिवम मावी, अर्शदीप सिंह, उमरान मलिक, मुकेश कुमार बेंच पर बैठे हुए हैं और हर्षल पटेल का चुनाव नहीं हुआ इस श्रृंखला में, उनका भी एक विकल्प मौजूद है।
मुकेश कुमार है,
बुमराह चोटिल है, वो बाहर बैठे हुए हैं, सिराज को वनडे और टेस्ट के लिए बचाया जा रहा है। तो ऐसे में जब आपके पास विकल्प मौजूद है तो फिर आप इस तरह का आ, मतलब सोच क्यों रखते हैं, समझ में नहीं आ रहा। क्योंकि आंकड़े जो हमारे पास और भी आंकड़े हैं दिखाए, पिछले एक साल में पावर प्ले में भुवनेश्वर कुमार, हम तो उनके बारे में भूल ही चुके हैं।
बिल्कुल बात ही नहीं की हमने भुवनेश्वर की अभी तक, हमने अक्षर पटेल की बात नहीं की अभी तक।
हाँ, उन्होंने
तो
अक्षर पटेल तो शादी करके आ, आ, अभी उनका शादी हुआ है, मुबारक हो उनको। अर्शदीप सिंह है, आवेश खान है, उनके बारे में हम भूल चुके हैं। दीपक चहर चोटिल हैं, उनके बारे में भी हम भूल चुके हैं। हार्दिक पांड्या देखिए लिस्ट में काफी नीचे आते हैं।
बिल्कुल, और वॉशिंगटन सुंदर ने भी तीन विकेट लिए दो इनिंग्स में Bowling करके, तो वो बताता है कि जितनी क-, वॉशिंगटन सुंदर शायद एक दो मैच और डाले तो और बेहतर रिकॉर्ड कर सकते हैं हार्दिक से, क्योंकि हार्दिक का कैसा है आप इकोनॉमी रेट भी देखिए पावर प्ले में सबसे ज्यादा रन उन्होंने ही दिए, और बॉल्स पर विकेट भी अगर आप देखें तो सबसे ज्यादा उनके ही है। तो उनकी जो विकेट टेकिंग एबिलिटी है पावर प्ले में डेफिनेटली इफेक्टिव नहीं है, क्योंकि वो कटर और स्लोअर वन का इस्तेमाल पावर प्ले में नहीं कर सकते। वो आपके एंड ऑफ द इनिंग्स के टाइप बॉलर है जो बाउंसर और यॉर्कर डालते हैं, वो पावर प्ले में अपने आप को वेस्ट कर रहे हैं मेरे ख्याल से। और न्यूजीलैंड के जो बैट्समैन है ये लोग को पेस Bowling खेलना अच्छा लगता है, एंड हार्दिक पांड्या जिनका मिलिट्री मीडियम पेस है और ज़्यादा स्विंग नहीं करवा पा रहे बॉल को जितना बाकी बॉलर्स करवा सकते हैं, ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रह पा रहे, उनके लिए तो एक बोनस हो जाता है कि हार्दिक पांड्या है, हम इनको लूट लेंगे पूरी तरह से। और आई थिंक वही हो रहा है। एंड आई फील कि हार्दिक पांड्या अगर अपने आप को रोक कर किसी यंगस्टर अर्शदीप या फिर उमरान मलिक या मावी की आपने जैसे बात की, उनको मौका दे तो उन्हें एक एक्सप्रेस करने का और अपने आप को एक्सपोजर देने का मौका बहुत अच्छा रहेगा उनके लिए।
बिल्कुल, पर क्या बदलाव कर सकते हैं भारत आखिरी मुकाबले में जो अहमदाबाद में होगा, उस पर एक नजर डाल देते हैं। देखिए, विकल्प के मामले में भारत थोड़ा तो इस सीरीज में थोड़ा उनके पास ऑप्शंस कम नजर आ रहा है। आ, क्या आप शुभमन गिल और ईशान किशन के जगह पर पृथ्वी शॉ को मौका देंगे? क्या जितेश शर्मा को एक मौका मिल सकता है, क्योंकि वो भी एक धाकड़ बल्लेबाज है।
क्या
जितेश शर्मा रफ्तार तेजी से बल्लेबाजी करते हैं। क्या मुकेश कुमार की तरफ जाएंगे?
आ, मुकेश कुमार का मुझे थोड़ा मुश्किल लग रहा है क्योंकि सीरीज वन ऑल पे इवनली पॉइज्ड है। एक चेंज मेरे को मेरे मन में ऐसा है कि अगर आप शुभमन गिल को ड्रॉप करें तो एक पृथ्वी शॉ को मौका मिल सकता है, ये एक मेरे दिमाग में सोच है, नहीं तो फिर वो भी ठीक है। और एक Bowling में शायद पिच को देखकर कोई चेंज अगर वो कर सके, एक पेस बॉलर को शायद नजर लाना चाहे, क्योंकि पिछले तीन उमरान मलिक की जगह तीन स्पिनर खेले थे पिछले मुकाबले में और टर्निंग विकेट थी।
क्योंकि पिछले मुकाबले में चहल के जगह चहल आए थे उमरान मलिक के जगह पे।
अब अहमदाबाद में नरेंद्र मोदी स्टेडियम में पिच कैसी होगी वो भी हमें देखना होगा, और पिच के हिसाब से आई फील द्रविड़ और ये एक डिसीजन लेंगे। ऋतुराज गायकवाड़ भी एक विकल्प है, लेकिन वो इंजर्ड है, तो अपने पास बचते सिर्फ पृथ्वी शॉ है।
हाँ।
अगर आपको ओपनिंग बैटिंग में किसी को लाना है, जितेश शर्मा एक ऑप्शन है, लेकिन वो भी मुझे नहीं लगता ईशान के ऊपर खेल पाएंगे इस टूर्नामेंट में।
बिल्कुल, एक नजर न्यूजीलैंड के स्क्वाड पर डाल देते हैं, क्या है न्यूजीलैंड का स्क्वाड, और इनके पास भी देखिए, इनके पास विकल्प काफी, काफी इनके पास भी नहीं है, एक ही मुकाबला है, क्या बदलाव करेंगे? इन्होंने कोई गलत चीज नहीं की है, बल्लेबाजी नहीं चली उनकी, पर देखें तो ओवरऑल इन दोनों मुकाबलों में उन्होंने कड़ी टक्कर दी है भारत को।
बिल्कुल, और न्यूजीलैंड हमेशा हम इंडियंस को वाइट बॉल cricket में हमेशा चैलेंज करते आ रहे हैं। इनफैक्ट हर टूर्नामेंट में हमने देखा न्यूजीलैंड और इंडिया का पिछले आठ दस सालों में बहुत कॉम्पिटिटिव मैचेस रहे हैं। इनकी टीम में बहुत ज़्यादा डेप्थ है इनके बैटिंग में, इनके नंबर सात नंबर आठ तक इनके बैट्समैन हैं और अच्छे प्रॉपर कन्वेंशनल बैटर्स हैं इनके पास। तो I don't think any team में कोई चेंजेस रिक्वायर्ड है अनलेस कोई इंजर्ड हो। और इनके जो तीन स्पिनर खेले थे शायद इनमें भी एक कोई चेंज हो सकता है, जैसे कि इनमें वो ऑफ स्पिनर उनके क्या नाम है ब्रे, ब्रेसवेल खेले थे और लेफ्ट आर्म स्पिनर इनके जो कप्तान है मिचेल खेले थे और ईश सोढी भी खेलते हैं। तो अगर अगली पिच होगी जहां पे थोड़ा पेस बॉलर्स को थोड़ा सा हेल्प होगा तो शायद हम हेनरी शिपली या फिर ब्लेयर टिकनर को भी देख सकते हैं।
बिल्कुल, और अब वक्त हो चला है प्रेडिक्शन का, भविष्यवाणी का। यश, क्या होने वाला है? भारत श्रृंखला जीत रहा है या न्यूजीलैंड?
भारत जीतेगा
क्या बात है, ये होता है स्पिरिट। बहुत बहुत शुक्रिया आपका यश। मैं मैं भी मानता हूं कि भारत ये श्रृंखला जीतेगा। दुनिया के सबसे बड़े स्टेडियम पर यह होगा मुकाबला और ये इससे बेहतर नहीं हो सकता। आखिरी t20 इस सीजन का भारत के लिए, तो इससे बड़ा मंच नहीं हो सकता और Digital 2 Sports से बड़ा कोई मंच नहीं हो सकता।
सीजन का, बिल्कुल। क्या बात।
आप लोग Facebook, Twitter, Instagram, YouTube सब जगह जाकर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और खासकर यूट्यूब पर लाइक शेयर सब्सक्राइब के साथ साथ वो नोटिफिकेशन की घंटी दबाना ना भूलें। जी हाँ, ये मंच है Digital 2 Sports, आप हमारे साथ बने रहिए। यश, आपका बहुत बहुत शुक्रिया फिर एक बार। आप लोग भी हमारे साथ इसी तरह बने रहिए। अगले वीडियो तक हमें दीजिए इजाजत, अपना ख्याल रखिए। Good bye for now.